हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से Agri Capital के इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मैं आपका दोस्त ईश्वर चौधरी आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं कि ICAR PG की मॉपअप राउंड की काउंसलिंग है वो कब से स्टार्ट होने वाली है, आपकी मॉपअप राउंड की काउंसलिंग के लिए वैकेंट सीट मैट्रिक्स कब से आएगा और काउंसलिंग कब से स्टार्ट होने वाली है, मॉपअप राउंड की काउंसलिंग के अंदर कौन-कौन स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। जो भी आपके माइंड्स में डाउट है वो सारे डाउट्स को मैं आज इस वीडियो के माध्यम से सॉल्व आउट करने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखना, आपका एक भी सिंगल डाउट भी पीछे नहीं रहेगा। तो डियर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, मैं स्टेप बाय स्टेप सारे रूल्स बताऊंगा और सीट मैट्रिक्स कब आएगा और आपकी मॉपअप राउंड की जो पीजी की काउंसलिंग कब से स्टार्ट होने वाली ये भी बताऊंगा। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि रूल्स बताने से पहले कि मॉपअप राउंड के लिए आपकी काउंसलिंग कब से स्टार्ट होने वाली है। तो मॉपअप राउंड के लिए जो ICAR PG mop up round की काउंसलिंग आपकी 28 अक्टूबर से होने वाली है। 28 अक्टूबर से आपकी होने वाली है स्टार्ट, स्टार्टिंग डेट है और कब तक चलेगी, 31 तक चलेगी। ओके, 28, 29, 30 और 31 तक। ओके, आपकी ये मॉपअप राउंड की काउंसलिंग चलने वाली है। उसके बाद में आपका 4 नवंबर को रिजल्ट आने वाला है। 4 नवंबर को रिजल्ट आ जाएगा। आगे की प्रोसेस है, मैं आपको एक शेड्यूल के माध्यम से बता दूंगा कि मॉपअप राउंड का क्या शेड्यूल है, वो अलग से एक वीडियो में बता दूंगा। ठीक है, आज के इस वीडियो के अंदर तो अपन बताएंगे मोटा-मोटा तौर से कि सीट मैट्रिक्स कब आएगी। जहां तक मेरा मानना है कि आपकी सीट मैट्रिक्स 28 से स्टार्ट हो रही है, तो या तो 27 को आ जाएगी या 28 को मॉर्निंग में आपकी सीट मैट्रिक्स आ जाएगी। ठीक है, सीट मैट्रिक्स जब भी आएगी आपको इन्फॉर्म कर दिया कर दिया जाएगा। आप चैनल पे जुड़े रहे और बाकी जो नीचे हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं वहाँ से कांटेक्ट कर लेवे और व्हाट्सअप ग्रुप दे रखा है वहाँ से व्हाट्सअप ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाए। अब आपको डायरेक्टली रूल बता देते हैं कि मॉपअप राउंड में कौन-कौन स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकता है। ठीक है, no upgradation will be permitted in the mop up and final round of counselling, यानी कि मॉपअप राउंड की काउंसलिंग करोगे उसके अंदर आप जिस तरीके से चॉइस फिलिंग भरोगे, जैसे किसी स्टूडेंट ने जैसे तैसे चॉइस फिलिंग कर दिया, उस कॉलेज में जाना ही नहीं है, ठीक है, उसको अलॉट हो गई, उस कॉलेज में जाना नहीं है, तो यहाँ पे सीधा सीधा स्पष्ट क्लियरली मेंशन किया है कि अपग्रेडेशन नहीं मिलेगा, आपको जो यूनिवर्सिटी मिली है उसमें एडमिशन लेना पड़ेगा, है ना, लेना पड़ेगा, अदरवाइज आप वहाँ से बाहर हो जाओगे, सीधी सी बात है। दूसरा, यहाँ पे the option for withdraw and cancel cancellation of seat through applicant login will not be applicable to the candidates. Second rules यही बोल रहा है कि यहाँ पे आपको सीट कैंसिल करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, है ना, आपको सीट विड्रॉ करने का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलेगा। जो यूनिवर्सिटी मिल गई है, मान लो आपने यूनिवर्सिटी मिलने के बाद में 10,000 पे कर दिए, तो आपको वो, वो कैंसिल करने का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा और फीस भी रिफंड नहीं होगी।
सीधी सीधी बात यही बोली गई है। थर्ड रूल्स तो आपको पता ही है कि आपके नेगेटिव और जीरो से कम मार्क्स नहीं होने चाहिए, समझ गए। उसके बाद में वो कैंडिडेट्स जो ऑलरेडी किसी कॉलेज के अंदर एडमिट हो चुके हैं, इस रूल को, फोर नंबर रूल को अच्छे से समझ लेना। जिन स्टूडेंट्स को पहले से एडमिशन मिला था, जो मेन काउंसलिंग हुई थी आपकी एक से लेके फोर राउंड तक चला था, तो उसमें किसी स्टूडेंट्स को कोई कॉलेज मिला है, मान लो किसी स्टूडेंट्स ने एडमिशन ले लिया है टेन थाउजेंड पे करके, मेरी बात को अच्छे से सुनना, टेन थाउजेंड पे करने के बाद में मान लो किसी स्टूडेंट्स को आईआरआई कोलकाता मिला था या आईआरआई लखनऊ मिला था, उसने टेन थाउजेंड पे कर दिए थे, ठीक है। टेन थाउजेंड पे करने के बाद में यदि वो स्टूडेंट्स वहाँ पे एडमिशन लेने गया या नहीं गया, कोई मैटर नहीं करता। सीधी सी बात बोल रहा हूँ कि आपने टेन थाउजेंड पे कर दिया तो आप एलिजिबल नहीं हो। आप कॉलेज में गए हो, क्या आपने वापस विड्रॉ कर दिया टेन थाउजेंड पे करके, तो भी आप एलिजिबल नहीं हो। समझ गए मेरी बात को? यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपको फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज मिला था, आपने अपग्रेडेशन पे डाला था टेन थाउजेंड पे करके, तो भी आप एलिजिबल नहीं हो। यानी कि टेन थाउजेंड पे कर दिया आपने, वापस विड्रॉ कर दिया तो भी एलिजिबल नहीं हो। किसी यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन ले लिया और वहां से आपने एडमिशन कट करवा दिया तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो। सीधी सी बात समझ गए। कहने का मतलब यही है कि आपने आईसीआर की साइट पे टेन थाउजेंड रुपये पे कर दिए सीट मिलने के बाद में, तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो। ओके, नेक्स्ट रूल आपको मैं बता देता हूँ कि any candidates who nots register for the first round counselling are allowed to register participate. यानी कहने का मतलब ये है कि फर्स्ट राउंड के अंदर जो मेन काउंसलिंग चली थी उसमें किसी स्टूडेंट्स ने यदि रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग नहीं करवाई थी, रजिस्ट्रेशन तो करना था आपको, यदि काउंसलिंग नहीं करवाई तो वो स्टूडेंट्स यहाँ पे काउंसलिंग कर सकता है। पहले कोई स्टूडेंट्स किसी भी वजह से आ, रह गया था काउंसलिंग करने से, तो वो स्टूडेंट्स यहाँ पे काउंसलिंग कर सकता है। पाँच सौ रुपये उसको फीस पे करने पड़ेंगे, उसके बाद में आपको यहाँ पे काउंसलिंग हो जाएगा, ठीक है। बाकी सिक्स नंबर रूल ये कहता है कि the candidates who have who had registered during the first counselling paid the registered counselling fees but could not fill choice filling. कहने का मतलब ये है कि आपने पाँच सौ रुपये तो पे किए थे। सिक्स नंबर रूल ये कह रहा है कि आपने रजिस्ट्रेशन किया था और पाँच सौ रुपये भी पेड किए थे, फाइव हंड्रेड, उसके बाद में आप चॉइस फिलिंग नहीं कर पाए थे, कोई भी रीज़न रहा आपका चॉइस फिलिंग फिल नहीं हो पाया था या और कोई रीज़न थे उस वजह से, तो वो स्टूडेंट्स भी यहाँ पे अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। Choice filling, fresh choice filling करनी पड़ेगी उनको। तो नेक्स्ट रूल्स क्या बोलता है, The candidates who had registered during the first round of counseling paid the prescribed counseling registration fee, filled the choice were allotted seats but could not upload their documents. इस रूल को मैं अच्छे से बताता हूँ, सेवन नंबर रूल्स को, कि आपने काउंसलिंग करवाई थी, ठीक है, आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए, ओके। मान लो किसी स्टूडेंट्स को फर्स्ट राउंड के अंदर कोई कॉलेज मिल गया था, उस स्टूडेंट्स को ये पता नहीं रहा कि मेरा डेट क्या था, लास्ट डेट डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग था या कुछ भी उसको पता नहीं चला, उसके एरिया में नेटवर्क इश्यू था या वो सोता रहा, ठीक है, वो अपलोड नहीं कर पाया डॉक्यूमेंट्स, तो वो स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल है। और वो स्टूडेंट जिनको यूनिवर्सिटी ने रिजेक्ट कर दिया था, रिजेक्ट मीन्स आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई नहीं किए थे, डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट कर दिए थे, वो स्टूडेंट्स भी यहाँ पे एलिजिबल है, ठीक है। वे स्टूडेंट्स जिन्होंने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई तो हो गए थे लेकिन टेन थाउजेंड पे नहीं किए, वो स्टूडेंट्स भी एलिजिबल है यहाँ पे। और जिन्होंने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए वो भी एलिजिबल है, ठीक है। और दूसरे वे स्टूडेंट्स जिनके डॉक्यूमेंट्स यूनिवर्सिटी ने रिजेक्ट कर दिए थे, वो स्टूडेंट्स भी यहाँ पे एलिजिबल है। सेवन नंबर रूल सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सेवन नंबर रूल को अच्छे से समझ लेना, ठीक है। नेक्स्ट अगला रूल्स आपका एट नंबर क्या बोल रहा है, the candidates who had registered during the first round counselling paid the prescribed counselling fees filled choice but not. ये तो सीधा सा मतलब है कि जिन्होंने काउंसलिंग करवाई थी और उनको किसी भी राउंड में वन से लेके फोर तक कॉलेज नहीं मिली, वो स्टूडेंट्स तो बिल्कुल एलिजिबल है और उनको यहाँ से फिर से नया चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा, ओके। यानी कि जिनको कॉलेज नहीं मिला वो तो सीधी सी बात है यहाँ पे अप्लाई करेंगे ना। और नाइन नंबर रूल यही कहता है कि आपको जो भी ऊपर रूल बताए गए हैं आपको यहाँ पे फ्रेश चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी डियर, है ना। आपको पहले वाली चॉइस फिलिंग नहीं काम आएगी। जिन भी स्टूडेंट्स को बोला गया है कि आपके पहले वो चॉइस फिलिंग थी, तो डियर आपको पहले वाली चॉइस फिलिंग काम नहीं आएगी, आपको नया पोर्टल ओपन होगा, फ्रेश चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। और जिन भी स्टूडेंट्स को हमारा मेंटोरशिप प्रोग्राम ज्वाइन करना है तो डियर डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हो। हमारे गाइडेंस के अंदर आपको बहुत बेहतरीन फैसिलिटीज़ मिलेगी, हर एक एक्सपर्ट के द्वारा आपको समझाया जाएगा। और 599 हमारी फीस है, तो जिन भी स्टूडेंट्स को नीड है तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना। जो नीचे हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं वहाँ से कॉन्टैक्ट करके आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अगला रूल क्या है आपका, वो तो यही है कि आपका कोई यूनिवर्सिटी की डिग्री के रिगार्डिंग कुछ भी एनीथिंग प्रॉब्लम्स हो तो वहाँ पे एडमिशन रद्द किया जाएगा, उसके लिए आईसीआर रेस्पॉन्सिबल नहीं है, ठीक है। ये सारी आपको रूल्स बता दी गई है। उसके अलावा और कोई किसी का भी डाउट्स हो तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप टाइप कर सकते हो, लिख सकते हो। आपका डाउट्स हमारे लिए रिप्लाई करने के लिए हम, हम तत्पर तैयार हैं। तो कोई भी स्टूडेंट्स को भ्रमित होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने बहुत अच्छे से आपको रूल्स बता दिया। और जिनके बहुत कम नंबर आ रहे हैं, ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जिनके मार्क्स बहुत कम है, यदि आपको फिजिकल साइंस एंड agronomy से 2025 के लिए दोबारा से प्रिपरेशन करनी है तो रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिशन को ज्वाइन कर सकते हो। अभी दीपावली ऑफर चल रहा है, तो इसके लिए आपको जो स्क्रीन पे चल रहे हैं नंबर उनसे कांटेक्ट करके और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। जिनको भी नीड है डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना, बहुत बेहतरीन रिजल्ट रहा है इस बार का भी। तो आपको भी लगता है 2025 में अच्छी जगह एडमिशन लेना तो ज्वाइन कीजिएगा। और मिलते किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहिए Agri Capital का यूट्यूब चैनल ईश्वर चौधरी के साथ में। Thank you, thank you very much.